चांद से प्यारी दादी माँ, चांद से प्यारी दादी माँ, जग से है निराली दादी माँ।
हम सभी के लाइफ में हमारे दादा और दादी का एक अलग ही इम्पोर्टेंस होता है। मैं अपनी बात बताऊं तो मैं अपने दादा के बहुत ज़्यादा क्लोज था। मैं उनके साथ अपना पूरा दिन बिताया करता था बचपन में और किसी के पास जाता ही नहीं था। मुझे कमेंट्स में बताओ कि तुम लोग अपने पूरे फैमिली में सबसे ज़्यादा क्लोज किसके हो। तो आज की हमारी कहानी है ऑथर Kushwant Singh की, जो हमें इस स्टोरी में अपनी grandmother और उनके प्यारे रिलेशनशिप के बारे में बताते हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे हमारे हॉर्नबिल बुक का chapter number 1 the portrait of lady, जो कि पूरा 3D animated होने वाला है। बस इस वीडियो को एंड तक देख लो और एग्जाम में फुल मार्क्स लेके आओगे तुम लोग। तो यहाँ तक तो था हमारे इस चैप्टर का छोटा सा intro. Let's start our detail explanation. Khushwant Singh chapter को स्टार्ट करते हुए बोलते हैं कि हर किसी की grandmother के जैसी मेरी भी एक grandmother थी जो कि काफ़ी बूढ़ी थी। उनके फेस में wrinkles थे जो कि मैं 20 सालों से देख रहा था। लोग कहते थे कि मेरी grandmother जब यंग थी तब वो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी दिखा करती थी और उनके हस्बैंड भी थे, जो कि ऑथर के लिए बिलीव करना थोड़ा मुश्किल था। ऑथर के ग्रैंडफादर की एक फोटो ड्राइंग रूम के mantelpiece के ऊपर टंगा होता है। mantelpiece वो जगह होता है जहां से फायर का धुआं चिमनी से निकल रहा होता है। तुम लोग उसकी फोटो देख सकते हो अपने स्क्रीन पे। ऑथर के ग्रैंडफादर ने फोटो में एक बड़ा टर्बन पहना होता है और उसके साथ लूज फिटिंग क्लोथ पहने होते हैं। उनकी दाढ़ी और बाल वाइट हो चुके थे और वो बहुत ज़्यादा बूढ़े दिख रहे होते हैं उस फोटो में, उस पोर्ट्रेट में। उन्हें देखकर ये लगता नहीं था कि उनके बच्चे या फिर वाइफ होंगे, ऐसा लगता था जैसे उनके केवल बहुत सारे ग्रैंड चिल्ड्रन होंगे बस। ऑथर को ये बात बहुत ज़्यादा रिवोल्टिंग लगती थी कि उनकी ग्रैंड माँ कभी प्रिटी भी दिखा करती होगी। अब आगे के स्टोरी में हमें ऑथर उनकी grandmother के अपीयरेंस के बारे में बताते हैं और बताते हैं कि उनकी grandmother शॉर्ट हाइटेड थी, फैट थी एंड स्लाइटली बेंट होकर चलती थी एंड उनके फेस में बहुत सारे wrinkles थे। 20 साल से वो ऑथर को वैसे ही लग रही होती है। वो पूरे घर में वाइट कलर के क्लोथ पहनकर अपने हाथ में एक माला पकड़े हुए भगवान का नाम लेते लेते घूमा करती थी और घर के सारे काम किया करती थी।
ऑथर और उनकी grandmother बहुत ही अच्छे दोस्त थे। ऑथर के पेरेंट्स उन्हें उनकी दादी के पास छोड़कर सिटी में सेटल होने चले जाते हैं और तब से वो साथ रहते थे और साथ ही सब काम किया करते थे। अब ग्रैंड माँ उन्हें सुबह उठाकर उनके स्कूल के लिए रेडी किया करती थी। सुबह सुबह ग्रैंड माँ प्रेयर भी गाया करती थी ताकि ऑथर भी प्रेयर सीखे। ऑथर उनके प्रेयर को सुना करते थे क्योंकि उन्हें अपनी grandmother की आवाज़ काफ़ी पसंद थी, लेकिन वो कभी भी प्रेयर को सीखने की कोशिश नहीं करते हैं। उनकी ग्रैंड माँ उनके लिए वुडन स्लेट पैक करती है जो कि वो पहले से ही उसे धोकर रखी होती थी। वुडन स्लेट के साथ वो एक ink pot, yellow chalk, red pen, इन सारी चीज़ों को बांधकर ऑथर को हैंड ओवर कर दिया करती थी। अब वो दोनों ब्रेकफास्ट में स्टेल चपाती मतलब बासी रोटी में थोड़ा बटर और चीनी डालकर खाते हैं और स्कूल के लिए निकल पड़ते हैं। गांव के स्ट्रीट डॉग्स के लिए भी उनकी grandmother बासी रोटियां ले जाती थी ताकि उन्हें फीड कर पाए। ऑथर और उनकी grandmother स्कूल साथ में जाया करते थे क्योंकि स्कूल और टेम्पल अटैच था। grandmother मंदिर में जाकर स्क्रिप्चर्स पढ़ा करती थी और मैं यानी कि ऑथर सारे स्टूडेंट के साथ वरांडा में बैठते थे और वहाँ के जो पुजारी थे वो उन्हें प्रेयर्स एंड अल्फ़ाबेट्स सिखाते थे। इसके बाद वो घर साथ में निकल जाया करते थे और स्ट्रीट डॉग्स को फीड कर देते थे एंड वो डॉग्स लड़ते हुए उनका पीछा करते हुए घर पहुंच जाते थे उनके साथ। जब ऑथर के पेरेंट्स सिटी में कंफर्टेबली सेटल हो गए तो वो उन दोनों को वहाँ सिटी में बुला लेते हैं और ये उनकी फ्रेंडशिप का एक टर्निंग पॉइंट बन जाता है। वो सिटी में भी सेम रूम शेयर करते थे, लेकिन अब grandmother उन्हें स्कूल छोड़ने नहीं जा पाती थी। ऑथर स्कूल अब मोटर बस से जाने लगते हैं। उनकी ग्रैंड माँ अब डॉग्स की जगह घर के बैकयार्ड में स्पैरोज को फीड करने लगी। अब जैसे जैसे साल बीतते गए उनके बीच की दूरी बढ़ती गई। ऑथर जब स्कूल से वापस आया करते थे तो उनकी grandmother पूछा करती थी कि उसकी टीचर ने उसे स्कूल में क्या पढ़ाया। तब वो उन्हें बताते थे कि उन्होंने इंग्लिश वर्ड्स के साथ थोड़ा वेस्टर्न साइंस के बारे में पढ़ा है। वो उन्हें Archimedes principle, law of gravity, इन सारी चीज़ों के बारे में बताते हैं और ये सब के बारे में सुनकर वो बिल्कुल भी खुश नहीं होती है क्योंकि वो इन सारे लेसन्स में ऑथर की हेल्प नहीं कर सकती थी।
उन्हें इंग्लिश स्कूल की पढ़ाई बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है, क्योंकि वहाँ पे गॉड एंड स्क्रिप्चर्स के बारे में पढ़ाया ही नहीं जाता था और ना ही बताया जाता था। एक दिन जब ऑथर उन्हें बताते हैं कि उनके स्कूल में म्यूज़िक लेसन स्टार्ट हुए हैं, तो उनकी grandmother बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है और वो सोचती है कि उनका मानना होता है उस टाइम में कि म्यूज़िक केवल बेगर्स और बुरे लोग ही सीखते हैं और अच्छे लोग के लिए म्यूज़िक नहीं होता है। उस दिन के बाद उनकी grandmother उनसे यानी कि ऑथर से कभी-कभी ही बात किया करती थी। अब ऑथर यूनिवर्सिटी चले जाते हैं, यानी कि वो बड़े हो जाते हैं और उनको एक सेपरेट रूम दे दिया जाता है। उनकी बीच की जो एक कॉमन लिंक था वो भी अब टूट जाता है। उनकी ग्रैंड माँ दिन भर स्पिनिंग व्हील में बैठे हुए प्रेयर्स रिसाइट करती रहती थी और बस आफ्टरनून का टाइम रहता था जब वो थोड़ा देर रेस्ट करती थी। एंड उस टाइम पे भी वो स्पैरोस को फिर फीड करने चली जाती थी। हंड्रेड प्लस स्पैरो वहाँ पे आते थे उनके पास और उनके साथ टाइम स्पेंड करते थे। एंड वो जो टाइम था आधे घंटे का, वो grandmother के लिए हैप्पीएस्ट टाइम हुआ करता था। जब ऑथर डिसाइड करते हैं कि वो अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू करने के लिए अब्रॉड जाएंगे, तब वो श्योर थे कि उनकी ग्रैंड माँ उस टाइम पे बहुत ज़्यादा अपसेट हुई होगी, क्योंकि वो पाँच साल के लिए बाहर जा रहे थे। उनकी ग्रैंड माँ अब उन्हें स्टेशन छोड़ने जाती है। उस टाइम पे वो बिल्कुल भी अपने इमोशन शो नहीं करती है, बस उन्होंने अपने एक हाथ में माला पकड़ा हुआ होता है और उनकी माउथ प्रेयर रिसाइट कर रही होती है। अब जाते वक्त उनकी grandmother उनके फोरहेड पे एक किस देती है एंड ये किस उनका लास्ट फिजिकल कांटेक्ट था। अब पाँच साल बीत जाते हैं, ऑथर फिर से लौटते हैं एंड स्टेशन पे उनकी ग्रैंड माँ वेट कर रही होती है। उनकी ग्रैंड माँ उस टाइम पे भी एकदम सेम दिख रही होती है जैसे उन्होंने लास्ट टाइम पे अपनी ग्रैंड माँ को देखा था। अब जैसे ही वो स्टेशन पे उतरते हैं, उनकी grandmother उन्हें हग कर लेती है और पहले के जैसे ही वो चैंटिंग कर रही होती है अपनी माला को पकड़े हुए। पाँच साल बाद भी उनका फेवरेट काम स्पैरोज को फीड करना था। अब शाम में उनमें एक चेंज आता है। वो मोहल्ले की सारी औरतों को इकट्ठा कर लेती है और ड्रम के साथ गाना गाना शुरू कर देती है। वो home coming of warrior song गाती है। मतलब वो सॉन्ग जब कोई वॉरियर जंग जीत के आते थे तब उनके लिए ये गाना गाया जाता था। वो उस दिन पहली बार प्रेयर नहीं गा रही होती है, वो बहुत ज़्यादा इंजॉय करती है उस दिन।
अब नेक्स्ट मॉर्निंग वो बीमार पड़ जाती है। डॉक्टर बोलते हैं कि ये हल्का सा बुखार है जो ठीक हो जाएगा, बट उनकी grandmother बोलती है कि ये उनका आखिरी टाइम है, ये उनका एंड है। वो लोग उनका प्रोटेस्ट करते हैं कि आप ऐसा मत बोलिए, लेकिन वो पीसफुली अपने बेड पे लेट जाती है और अपने हाथों में माला पकड़े हुए चैंटिंग करना शुरू कर देती है, यानी कि भगवान का नाम लेना शुरू करती है। और कुछ देर में वो चुप हो जाती है एंड उनके हाथों से माला नीचे गिर जाती है। This means उनकी डेथ हो जाती है। अब वो लोग उन्हें एक रेड श्राउड में कवर कर देते हैं और वो लोग उनके फ्यूनरल की तैयारी में लग जाते हैं। कुछ टाइम बाद वो देखते हैं कि सारे स्पैरोज वहाँ वरांडा में इकट्ठे हो जाते हैं एंड उस दिन वो बिल्कुल भी शोर नहीं कर रहे होते हैं। ऑथर की मदर उनके लिए बाहर ब्रेड रखकर अंतिम संस्कार के लिए निकल जाती है और फिर वो लौटते हैं तो वो देखते हैं कि उन स्पैरो में से एक भी स्पैरोज ने उस ब्रेड को नहीं छुआ होता है। वो ब्रेड का जो टुकड़ा था वैसे ही वहाँ पड़ा होता है। This act shows that कि उन स्पैरोज को भी ये पता चल जाता है कि grandmother इस दुनिया से बहुत ज़्यादा दूर जा चुकी है। अब नेक्स्ट मॉर्निंग स्वीपर यानी कि उनके घर में जो साफ सफाई करता था वो उस ब्रेड को उठाकर डस्टबिन में डाल देता है। And this is the end of our story. So guys, I hope तुम लोगों को एक्सप्लेनेशन काफी पसंद आया होगा। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि आगे भी तुम लोगों को पूरे इलेवेंथ क्लास का कंटेंट ऐसे ही मिलते रहेगा। एंड ट्वेल्थ में भी हम लोग आगे फर्दर कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट साल, और इलेवेंथ में तो फोल्ड के अभी आएंगे, ठीक है। तो चलो इसी के साथ आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट होता है। नेक्स्ट में जो वीडियो तुम लोगों के स्क्रीन में अभी आ रहा होगा उसे देख लेना अगर नहीं देखा होगा तो। चलो मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thanks for watching the video.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are.